असलालेकुम वेलकम बैक टो माई चैनल आस्थानो कुकिंग व्लोग और आज अपने व्लोग में हम बनाने जा रहे हैं बटर नान तबा बटर नान तो बटर नान के लिए जो चीज़े चाहिए वो इस तरह से हैं यह देखें यह हमने लिए एक किलो मेंदा आधी किलो लिया ह पारियन आट सीज़े अभी हे डाल देंगे इसही स्टेज़ पे और इन शिज़े पर तुलावान ऑलन वेता अपंड़ कर लें हुआ एपने लग्डे की अनदर नी हम इस पर अच्छी तरह से मिक्स हाइँ हां पर हम इडेर चमश करेंगे नमक अबना अली बॉल भी हम इसी स्टेज पर एड कर लेंगे इसको भी हात की मदद से अम्मी इंग्स करनेंगी इसको अच्छी तरह से घून लेना है इसका जो आठा है तो यह जो जाएड़ा ताइड गुनना है ना जादा सोफ्ट गुनना है इसे नूर्माली रखना है और इसको गुनके हम आदि ग़न्टे के लिए रख देंगे अगर आपके पास टाइम है तो आप एक ग़न्टे के लिए भी रख सकते ते खैने फरेंड्स ये हमारा आठा हो गया है पर Peach नांद किस तरह से बना एंगे, तब युदू, पर हुम किस तरह से डालेंगे, वहाँ आपको बताते हैं. हम लोई, इस तरह की आटे पर लगाके पर लगाके और इस तरह से हंवी ने जो हैशा थता से इसकि बोलते चकई तो चकरी बना लिए, अब इसको जो है हम थोड़ी सी मेंदर शिरख के इसके उपर और इसको बेलेंगे, यह देखें, यह हमें एक ही शेप में बेलना है, कहीं से मोटा पतला ना करें, और एक ही शेप में बेलें, बहुत अच्छे से, इसकी किनारे मोटे हैं, बीच मोटा नह ही रहना चुंभी, अब इसको जो है हम इस तरहा से परट लेंगे, और इसके उपर से फिर सेạnhा लगा लेंगे, यह देखें, यहां पर हम डालेंगे इस पहरा धनिया, हम डालेंगे सफेद तील, अब इन दोनों चीजों को डाल के हमें फिर से टेल लेना है, इस तरहा से हम इसको पलट लेंगे और पलट के हम उल्डी तरफ से भी बेल लेंगे, जहां पर हमें मोटा या पदल कुछ लगेगा तो हम इसको फिर से अच्छी तरीके से बेल देंगे, अपना साइस जो है अच्छे से बना लेंगे, तिल्कुल गोल, अगर आप आप चाहे तो लंबे शेप में भी बना सकते हैं, शेप आप अपने हिसाब से बना सकते हैं, नान ची तरीके से पानी लगा देंगे अपने पीछे, नान के पीछे जो हमें तबे पर डालने हैं, जो साइड उस साइड पे हम इस पर पानी लगा देंगे, भूब अच्छा करके यह देखें यह डाल दिया है हमने तबे पे देखें अम्मी ने कितना गोल और कितना शांदार सा नान बनाया है बिल्कुल एक ही शेप में बनाया है और बिल्कुल भी कहीं से भी आपको भी नज़र आ रहा होगो कहीं से पतला मोटा कुछ भी नहीं है बहुत ही अच्छी तरीके से इसका साइज बनाया है ये देखें और इसमें बबलसानी शुरू हो गए हैं और खुश्बू भी तो फ्रेंड्स इसी तरह से हमें सारे नान बना ले लें आपने और बटर इसके ओपर से ही लगाएंगे ये देखें गयास पे इस तरीके से से उपर करकर के हमें इस तरह से घुमा घुमा के तवे को सेखनाएं और यह देखे हमारा नान सीख चुका है अब हम इसे चिम्टी की मदब से अच्छी तरह से चुटा रहेंगे दिखे फ्रेंट्स चुटाने में कोई मसला नहीं होता एक्दम से चुट जाता है हमारे नान ब होने भी लगा है और बटर नान बिलकुल रेडी है और कितने शांदार से लग रहे हैं देखने में भी और खाने में भी बहुत ही टेस्टी है बिल्कुल रेडी मेट को ढ़रे आपको आदक को समझ में नहीं है तो आफ हमारी नान की रिशिपी पसंद Ugh करें चे झाल